देखो दोस्तों, इस मैच के अंदर Moeen Ali, Liam Livingstone, Sam Curran और सुनील नारायण को मैक्सिमम लोग अपनी टीम में लेने वाले हैं। लेकिन दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको तीन चार प्लेयर के बारे में और बताऊंगा जो कि टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आते हैं और उनका सिलेक्शन बहुत कम होगा, यानी दोस्तों वो प्लेयर आपके लिए ग्रैंड लीग में काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने चैनल D11 teams में। आज हम बात करेंगे Oval Invincible versus Birmingham Phoenix के बीच होने वाले The Hundred के मैच नंबर 23 के बारे में, जो कि खेला जाएगा केनिंगटन ओवल लंदन के ग्राउंड के ऊपर। आज यानी 23 अगस्त को रात को 11 बजे मैच स्टार्ट होगा इंडियन टाइम के अनुसार। सबसे पहली बात दोस्तों, अभी तक अगर आपने हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो आज से ज्वाइन कर लीजिए। आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा, आप लिंक पे क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो। वहीं दोस्तों अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों इस वीडियो को लाइक याद से कर दीजिएगा, आपके लाइक से काफी मोटिवेशन मिलती है और लाइक कर दो यार, लाइक करना तो बिल्कुल ही फ्री है। तो सबसे पहले दोस्तों हम बात करते हैं ओवल इनविंसिबल की तरफ से बेसिक पिक या टॉप पिक्स, यानी दोस्तों वो प्लेयर जिनको मैक्सिमम लोग अपनी टीम में लेंगे ओवल इनविंसिबल की तरफ से। तो हमारे पास सबसे पहला नाम है जॉर्डन कॉक्स, जो कि पांच या छह नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में इकसठ रन बनाए थे। दूसरा नाम है Will Jacks, opening करते हैं, लास्ट मैच में ग्यारह रन बनाए थे। तीसरा नाम है Mohammad Hasnain, right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में दो विकेट लिए थे। चौथा नाम है Sunil Narine, right arm over break bowling करते हैं, लास्ट मैच में तेईस रन एक विकेट। पांचवा नाम है Sam Curran, left arm fast medium bowling करते हैं, तीन नंबर बैटिंग करने आए थे, लास्ट मैच में सत्ताईस रन बनाए थे और एक विकेट लिए थे। और छठा नाम है R Topley, right left arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। देखो दोस्तों ओवल इनविंसिबल की तरफ से मैक्सिमम लोग इन छह प्लेयरों को अपनी टीम में लेने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों इन छह प्लेयरों को इसलिए लेने वाले हैं क्योंकि दोस्तों ओवल इनविंसिबल की टीम ने अब तक The Hundred tournament के अंदर पांच मैच खेले, जिसमें पहला मैच वो लंदन से तीन रनों से हार गई थी, दूसरा मैच ओवल इनविंसिबल की टीम उनतालीस रनों से जीत गई थी, तीसरा मैच ओवल इनविंसिबल की टीम तीन विकेटों से जीत गई थी, चौथा मैच ओवल इनविंसिबल की टीम सात विकेटों से जीत गई थी और पांचवा मैच ओवल इनविंसिबल की टीम ट्रेंट रॉकेट से पच्चीस रनों से हार गई थी। यानी दोस्तों पांच मैचों में से तीन मैच जीते ओवल इनविंसिबल की टीम ने और दो मैच हारे अब तक The Hundred tournament के अंदर। लेकिन दोस्तों इन पांचों मैचों के अंदर ये जो छह प्लेयर है इन्होंने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है, इसी वजह से दोस्तों मैक्सिमम लोग इन छह प्लेयरों को अपनी टीम में लेने वाले हैं ओवल इनविंसिबल की तरफ से। लेकिन दोस्तों आपके लिए कुछ प्लेयर है वो आपके लिए ग्रैंड लीग में बहुत इंपॉर्टेंट रह सकते हैं, जिसमें दोस्तों हमारे पास सबसे पहला नाम है जेसन रॉय। लगातार फ्लॉप चल रहा है दोस्तों ये प्लेयर, लेकिन ये प्लेयर टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आता है। अगर आप ग्रैंड लीग में रिस्क लो तो आप एक टीम में इस प्लेयर को कैप्टन बना के चल सकते हो। लगातार फ्लॉप चल रहा है, मात्र बीस परसेंट सिलेक्शन आपको देखने को मिलने वाला है, लेकिन दोस्तों ये प्लेयर ओपनिंग करने आता है।
दूसरा दोस्तों आपके पास नाम है सेम बिलिंग। देखो दोस्तों प्लेयर कैप्टन भी है ओवल इनविंसिबल की टीम का और तीन या चार नंबर पे बैटिंग करने भी आता है और आपको विकेट कीपर सेक्शन में सबसे बेस्ट ऑप्शन दिखने वाला है सेम बिलिंग। हालांकि दोस्तों सिलेक्शन बहुत कम है क्योंकि क्रेडिट इशू है, लेकिन अगर आप क्रेडिट इशू कर पाओ तो आप इस प्लेयर को अपनी टीम में ट्राई कीजिएगा। उसका दोस्तों आप कुछ टीमों में हेल्टन कार्टराइट या टॉम कुरन में किसी को मौका दे सकते हो। और दोस्तों मोस्ट इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकता है राइले रोसो अगर ये प्लेयर खेलता है तो। अगर दोस्तों नहीं खेलता तो वो तो अलग बात है, अगर खेलता तो इंपॉर्टेंट रह सकता है। यानी दोस्तों अगर आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो तो आप इन छह प्लेयरों में से चूज कीजिए। अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो आप जो ये छह प्लेयर है इनमें से तीन या चार प्लेयर चूज कीजिए और एक दो प्लेयर आप इनमें से चूज कर सकते हो। बाकी दोस्तों चूज कैसे करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं Playing XI क्या रह सकती है ओवल इनविंसिबल की। तो दोस्तों ओवल इनविंसिबल की तरफ से आपको ओपनिंग करते दिखेंगे जेसन रॉय और Will Jacks और तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं सेम बिलिंग। यानी दोस्तों ओवल इनविंसिबल की तरफ से ये तीन प्लेयर आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिख सकते हैं। उसका दोस्तों मिडिल ऑर्डर की कमान संभाल सकते हैं Jordan Cox, Hilton Cartwright, Sam Curran और टॉम कुरन। और बॉलिंग की कमान संभाल सकते हैं सैम कुरन बॉलिंग करेंगे, टॉम कुरन बॉलिंग करेंगे, सुनील नारायण बॉलिंग करेंगे, मैट मिलनेस बॉलिंग करेंगे, रीस टोपले बॉलिंग करेंगे और मोहम्मद हसनैन बॉलिंग करेंगे। यानी दोस्तों ओवल इनविंसिबल की टीम के पास सात बॉलिंग ऑप्शन है, जिसमें दोस्तों आपको बता दूं कि सैम कुरन हमेशा पावर प्ले में स्टार्टिंग में बॉलिंग करने आएंगे, रईस टोपले भी पावर प्ले में स्टार्टिंग में बॉलिंग करने आएंगे, सुनील नारायण खास है क्योंकि हर एक मैच में ऑलमोस्ट विकेट निकाला है, और टॉम कुरन आपके लिए जीएल में ऑप्शन रह सकता है क्योंकि पिछले कुछ मैचों में इस प्लेयर को विकेट नहीं मिला है। अगर दोस्तों ओवल इनविंसिबल की टीम थोड़ा बहुत चेंज करेगी तो राइले रोसवो को मौका दे सकती है, डैनी ब्रिक्स को मौका दे सकती है, रोरी बर्न्स को मौका दे सकती है, या फिर दोस्तों जैक हाइंस को मौका दे सकती है। अगर बॉलिंग में चेंज करेगी तो शाकिब महमूद को मौका दे सकती है। बाकी दोस्तों लास्ट मैच में ये Playing XI थी तो हम मान के चलते कि यही Playing XI रह सकती है ओवल इनविंसिबल की तरफ से। अब दोस्तों अगर हम बात करें सेफ ऑप्शन तो Will Jack safe है, जॉर्डन कॉक्स सेफ है, सैम कुरन सेफ है, सुनील नारायण सेफ है, आर टोपले सेफ है और मोहम्मद हसनैन सेफ है। दोस्तों ये तो हो गई सेफ ऑप्शन की बात। अगर हम बात करें ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से तो दोस्तों आपको पता है कि जेसन रॉय और Will Jacks opening करने आएंगे ओवल इनविंसिबल की तरफ से और इनके सामने दोस्तों पावर प्ले में बॉलिंग करने आ सकते हैं बेनी होवेल, केन रिचर्डसन और टॉम हेलम। ये तीन प्लेयर पावर प्ले में बॉलिंग करने आ सकते हैं और कभी कभार मोइन अली भी बॉलिंग करने आ सकते हैं, लेकिन अभी के लिए मान के चलते हैं ये तीन पेसर पावर प्ले में बॉलिंग करने आते हैं। अब देखो दोस्तों 90% लोग Will Jacks को अपनी टीम में लेने वाले हैं क्योंकि इस प्लेयर ने इस टूर्नामेंट के अंदर एक बार 101 रनों की पारी भी खेली हुई है, तो मैक्सिमम लोग इस प्लेयर को अपनी टीम में लेंगे। अगर दोस्तों आप ग्रैंड लीग के अंदर रिस्क लो तो आप Will Jacks को ड्रॉप करके अकेले जेसन रॉय और सेम बिलिंग इन दोनों के कॉम्बो के साथ जाइए, क्योंकि दोस्तों हो सकता है Will Jacks को बेनी होवेल, केन रिचर्डसन या टॉम हेलम में से कोई आउट कर ले जाए और जेसन रॉय जिसका सिलेक्शन मात्र 20% है वो प्लेयर कमाल कर दे तो आप एक तरफा ग्रैंड लीग में अच्छी रैंक ला सकते हो, यानी आप 90% लोगों को ऑलरेडी वहीं पे बीट कर सकते हो। उसके बाद दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आप हेल्टन कार्टराइट को कुछ ग्रैंड लीग की टीमों में ट्राई कर सकते हो, टॉम कुरन को कुछ ग्रैंड लीग की टीमों में ट्राई कर सकते हो। बाकी दोस्तों आपके लिए सेफ चॉइस तो आपको पता है सुनील नारायण, आर टोपली और मोहम्मद हसनैन रहने ही रहने वाले हैं। तो दोस्तों मैंने आपको स्मॉल लीग के पर्सपेक्टिव से बात बता दी, मैंने आपको ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से बात बता दी। फिर भी अगर आपको कुछ समझ में ना आए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं Birmingham Phoenix की तरफ से टॉप पिक्स। टॉप पिक्स यानी दोस्तों वो प्लेयर जो Birmingham Phoenix की तरफ से मैक्सिमम लोगों की चॉइस रहने वाले हैं इस मैच के अंदर। सबसे पहला नाम हमारे पास है लियाम लिविंगस्टोन, स्पिन बॉलिंग भी कर लेते हैं, तीन या चार नंबर बैटिंग करने आते हैं। लास्ट मैच में पांच रन बनाए थे।
दूसरा नाम है will Smith, opening करने आए थे लास्ट मैच में पंद्रह रन बनाए थे। तीसरा नाम है Tom Hallam, right arm fast medium bowling करते हैं, अभी तक पांचों मैचों में विकेट निकाले हैं। हमारे पास चौथा नाम है Moeen Ali, right arm off break bowling करते हैं, तीन या चार नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में एक रन दो विकेट। पांचवा नाम है Benny Howell, right arm fast medium bowling करते हैं, सात नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था लेकिन उससे पहले वाले मैच में तीन विकेट निकाले थे। और हमारे पास छठा नाम है Kane Richardson, right arm fast medium bowling करते हैं और लास्ट मैच में दो विकेट लिए थे। यानी दोस्तों Birmingham Phoenix की तरफ से इन छह प्लेयरों को मैक्सिमम लोग अपनी टीम में लेंगे। क्यों लेंगे? क्योंकि दोस्तों Birmingham Phoenix की टीम ने अब तक The Hundred series के अंदर पांच मैच खेले, जिसमें पहला मैच वो ट्रेंट रॉकेट से छह विकेटों से हार गए थे, दूसरा मैच Birmingham Phoenix की टीम तिरपन रनों से जीत गई थी, तीसरा मैच Birmingham Phoenix की टीम चार रनों से जीत गई थी, चौथा मैच Birmingham Phoenix की टीम सात विकेटों से जीत गई थी और पांचवा मैच Birmingham Phoenix की टीम बत्तीस रनों से हार गई थी। यानी दोस्तों Birmingham Phoenix की टीम ने भी पांच मैच खेले अब तक The Hundred tournament के अंदर, जिसमें से तीन मैच जीते और दो मैच हारे हैं। लेकिन दोस्तों इन पांचों मैचों के अंदर इन छह प्लेयरों ने काफी आउटस्टैंडिंग परफॉर्मेंस दिया है Birmingham Phoenix की तरफ से। इसी वजह से दोस्तों इन छह प्लेयरों को मैक्सिमम लोग सेलेक्ट करने वाले हैं अपनी टीम के अंदर। तो दोस्तों अगर आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो तो आप इन छह प्लेयरों में से पांच या छहों के छहों को सिलेक्ट कर सकते हो Birmingham Phoenix की तरफ से। लेकिन दोस्तों आपको पता है कि ग्रैंड लीग वही प्लेयर जितवाता है जिसके बारे में हम नहीं सोचते। दोस्तों आपके लिए ग्रैंड लीग की कुछ पिक रह सकती है। सबसे पहला नाम है मैथ्यू वेड। देखो दोस्तों पांच या छह नंबर बैटिंग करने आ सकता है, अगर ये प्लेयर खेलेगा तो ग्रैंड लीग का अच्छा ऑप्शन रह सकता है। दूसरा नाम है क्रिस बेंजामिन। देखो दोस्तों कभी कभार क्रिस बेंजामिन है वो ओपनिंग करने भी आ जाता है और कभी कभार छह नंबर बैटिंग करने भी आ जाता है, तो ये प्लेयर भी आपके लिए ग्रैंड लीग का अच्छा ऑप्शन रह सकता है। तीसरा नाम है माइल्स हमूद। देखो दोस्तों लास्ट मैच में इकतीस रन बनाए थे इस प्लेयर ने और लास्ट मैच में भी अपना ग्रैंड लीग का टॉप पिक था ये प्लेयर और ग्रैंड लीग में अच्छा कमाल भी किया था। लेकिन दोस्तों इस मैच में भी इस प्लेयर का सिलेक्शन थोड़ा कम होगा, तो ये प्लेयर भी आपके लिए इंपॉर्टेंट रह सकता है। लेकिन दोस्तों माइल्स हमूद के लिए सुनील नारायण को थोड़ा खतरा रह सकते हैं, वो कैसे रह सकते हैं मैं आपको आगे बताऊंगा। उसका दोस्तों हमारे पास चौथा नाम है इमरान ताहिर। यानी दोस्तों ये जो चार प्लेयर है ये ग्रैंड लीग की टॉप मोस्ट पिक रह सकते हैं क्योंकि इनका सिलेक्शन कम होगा, लेकिन दोस्तों प्लेयर बैटिंग भी अच्छा कर लेते हैं और बॉलिंग भी अच्छा कर लेते हैं। अगर दोस्तों आप स्मॉल लीग की टीम बना रहे हो तो आप इन छह प्लेयरों में से चूज कीजिए। अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो तो आप मैक्सिमम प्लेयर है वो इन छह प्लेयरों में से चूज किए। लेकिन दोस्तों कुछ आप क्या कर सकते हो, एक दो जो रिस्क वाली टीम होती है उनके अंदर आप तीन चार प्लेयर यहां से चूज कीजिए, एक दो प्लेयर यहां से चूज कर सकते हो। अब चूज कैसे करना है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों हम देख लेते हैं Birmingham Phoenix की Playing XI क्या रह सकती है। देखो दोस्तों Birmingham Phoenix की तरफ से आपको ओपनिंग करते देख सकते हैं will Smith और माइल हमूद और तीन नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं मोइन अली। यानी दोस्तों Birmingham Phoenix की तरफ से ये तीन प्लेयर आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करते हुए दिखने वाले हैं। उसके बाद दोस्तों Birmingham Phoenix की तरफ से मिडिल ऑर्डर की कमान संभालेंगे Liam Livingstone, Matthew Wade, Chris Benjamin और बेनी होवेल और बॉलिंग की कमान संभाल सकते हैं Tom Hallam, Benny Howell, Henry Brooks, Kane Richardson और इमरान ताहिर। अब देखो दोस्तों लास्ट मैच में यही Playing XI थी तो हम मान के चलते हैं यही Playing XI रह सकती है।
अगर Birmingham Phoenix की टीम थोड़ा बहुत चेंज करेगी तो यहाँ पे Birmingham Phoenix की टीम किसको मौका दे सकती है? टॉम अबेल को मौका दे सकती है, डैन मुसली को मौका दे सकती है, या टिम वेंडर गुंटेन को मौका दे सकती है, या फिर दोस्तों क्रिस वोक्स को मौका दे सकती है। वो देखने वाली बात होगी किसको मौका मिलेगा, लेकिन अभी के लिए मान के चलते कि ये Playing XI रह सकती है। अगर दोस्तों हम बात करें Birmingham Phoenix की तरफ से सेफ ऑप्शन, तो आपके लिए will Smith safe है, मोइन अली सेफ है, लियाम लिविंगस्टोन सेफ है, उसके बाद बेनी होवेल सेफ है, उसके बाद केन रिचर्डसन सेफ रह सकते हैं, यानी ये पांच पांच छह प्लेयर सेफ रह सकती हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आपको बता दूं कि यहाँ पे will Smith और माइल हमूद दोनों ओपनिंग करने आ सकते हैं। और दोस्तों माइल हमूद है वो लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन है। और दोस्तों अगर हम बात करें Oval Invincible की तरफ से तो सुनील नारायण है वो right arm off break bowling कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे सुनील नारायण will mile Hamood को आउट कर सकता है, आपको चीज ध्यान में रखनी है। अगर आप रिस्क लेना चाहो तो आप ये रिस्क ले सकते हो। उसका दोस्तों आपको बता दूं कि यहाँ पे क्रिस बेंजामिन है वो भी कभी कभार ओपनिंग करने आ सकते हैं, तो प्लेयर भी आपके लिए ग्रैंड लीग का इंपॉर्टेंट प्लेयर रह सकता है। और दोस्तों यहाँ पे will Smith का सिलेक्शन ऑलमोस्ट 90% रहने वाला है, यानी 90% लोग अपनी टीम में इस प्लेयर को लेने वाले हैं। लेकिन अगर आप ग्रैंड लीग की टीम में रिस्क लो और अगर आप ज्यादा ट्रस्ट दिखाओ, आठ top player left arm fast medium bowling करता है टॉम कुरन या मोहम्मद हसनैन, यानी इन तीनों बॉलर पर ज्यादा ट्रस्ट दिखाओ जो कि पावर प्ले में बॉलिंग करने आएंगे Oval Invincible की तरफ से, तो आप कुछ टीमों में will Smith को ड्रॉप करने का रिस्क ले सकते हो। और साथ ही दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इमरान ताहिर है वो लगातार फ्लॉप चल रहे हैं, तो इस प्लेयर का सिलेक्शन भी थोड़ा कम होगा, तो ये प्लेयर भी आपके लिए ग्रैंड लीग में इंपॉर्टेंट रह सकता है। देखो दोस्तों मैंने आपको स्मॉल लीग के पर्सपेक्टिव से बता दिया है, मैंने आपको ग्रैंड लीग के पर्सपेक्टिव से बता दिया, फिर भी अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हो। तो दोस्तों अब हम करते हैं प्लेयर कंपैरिजन। देखो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये प्लेयर कंपैरिजन हम करने वाले हैं सेक्शन वाइज। सबसे पहले हम बात करेंगे विकेट कीपर सेक्शन के बारे में। तो दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन हमारे पास Oval Invincible की तरफ से सेम बिलिंग 3 या 4 नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में 27 रन बनाए थे। दूसरा नाम है जॉर्डन कॉक्स, 5 या 6 नंबर बैटिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में 61 रन बनाए थे। वहीं दोस्तों हमारे पास बर्मिंघम की तरफ से मैथ्यू वेड 5 नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में 3 रन बनाए थे। और क्रिस बेंच और क्रिस बेंजामिन कभी कभार 6 नंबर बैटिंग करने आते हैं और कभी कभार ओपनिंग करने आते हैं, लास्ट मैच में 6 नंबर बैटिंग करने आए थे और 12 रन बनाए थे। सबसे पहली बात दोस्तों, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो आपके लिए फर्स्ट चॉइस रह सकती है जॉर्डन कॉक्स, क्योंकि मैक्सिमम लोग सेलेक्ट करेंगे। लेकिन दोस्तों मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप बैड चाल मत चलिए, आप फर्स्ट चॉइस सेम बिलिंग को दीजिए या मैथ्यू वेड में किसी एक को दीजिए अपनी स्मॉल लीग की टीम के अंदर। वहीं दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो फॉर श्योर आप सेम बिलिंग को अपनी टीम में याद से ट्राई कीजिए ग्रैंड लीग की टीम में। और अगर दोस्तों आपको लगे कि क्रिस बेंजामिन ओपनिंग करने आएंगे तो आप इस प्लेयर को भी अपनी ग्रैंड लीग की टीम में मौका दे सकते हो। तो दोस्तों हम बात कर लेते हैं बैट्समैन के बारे में। देखो दोस्तों बैट्समैन हमारे पास Oval Invincible की तरफ से जेसन रॉय ओपनिंग करते हैं, लास्ट मैच में 20 रन बनाए थे। राइले रोसो 3 नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच नहीं खेले थे। Will Jacks opening करते हैं, लास्ट मैच में 11 रन बनाए थे। हेल्टन कार्टराइट लास्ट मैच में 1 रन बनाए थे और जैक हाइंस लास्ट मैच नहीं खेले थे। वहीं दोस्तों हमारे पास बर्मिंघम की तरफ से लियाम लिविंगस्टोन 3 या 4 नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में 5 रन बनाए थे। Will Smith opening करते हैं, लास्ट मैच में 15 रन बनाए थे। डैन मुस्ली लास्ट मैच नहीं खेले थे। माइल्स हमूद ओपनिंग कर सकते हैं, लास्ट मैच में 31 रन बनाए थे। या फिर दोस्तों कभी कभार ये प्लेयर 6 नंबर बैटिंग करने भी आ जाता है।
सबसे पहली बात दोस्तों, अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो फर्स्ट चॉइस है लियाम लिविंगस्टोन, सेकंड चॉइस है will Smith, third choice आपके लिए Will Jacks और फोर्थ चॉइस आप अगर देना चाहो तो जेसन रॉय और माइल्स हमूद में किसी एक को दे सकते हो। वहीं दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आप ग्रैंड लीग की टीम में जेसन रॉय को कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, लेकिन दोस्तों रिस्क आपका होगा क्योंकि पांच मैचों में लगातार फ्लॉप रहा है, जीरो दस जीरो जीरो बीस फ्लॉप रहा है प्लेयर, आपको चीज ध्यान में रखनी है। उसका दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर यहाँ पे आप will Smith को ड्रॉप करने का रिस्क ले रहे हो कुछ टीमों के अंदर, उस केस में आप माइल्स हमूद और लियाम लिविंगस्टोन इन दोनों कॉम्बो के साथ जा सकते हो। वहीं दोस्तों अगर यहाँ पे आप Will Jacks को ड्रॉप करने का रिस्क ले रहे हो, उस केस में आप हेल्टन कार्टराइट को ट्राई कर सकते हो अपनी ग्रैंड लीग की टीम के अंदर। देखो दोस्तों अगर हम बात करें ऑलराउंडर सेक्शन के बारे में तो दोस्तों ऑलराउंडर हमारे पास ओवल इनविंसिबल की तरफ से Sunil Narine right arm off break bowling करते हैं, छह या सात नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, लास्ट मैच में तेईस रन एक विकेट। दूसरा नाम है Sam Curran, left arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में तीन नंबर बैटिंग करने आए थे, सत्ताईस रन एक विकेट, उसके पहले पांच नंबर बैटिंग करने आते थे। वहीं दोस्तों हमारे पास बर्मिंघम की तरफ से Moeen Ali right arm off break bowling करते हैं, लास्ट मैच में दो विकेट लिए थे, तीन या चार नंबर बैटिंग करने आ सकते हैं, मात्र एक रन बनाया था। Benny Howell right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था, लेकिन उससे पहले वाले मैच में तीन विकेट निकाले थे। और जी ब्रूने लास्ट मैच नहीं खेले थे। सबसे पहली बात दोस्तों अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो first choice Sunil Narine, second choice Moeen Ali, third choice Sam Curran और फोर्थ चॉइस बेनी होल। ये चारों प्लेयर इंपॉर्टेंट रह सकते हैं स्मॉल लीग की टीम के अंदर। वहीं दोस्तों अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बनाओ तो आप बेनी होल को एक आधी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो, या फिर दोस्तों आप यहाँ पे सुनील नारायण को एक आधी टीम में कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो। तो दोस्तों अगर हम बात करें बॉलिंग के बारे में, तो दोस्तों बॉलिंग हमारे पास ओवीआई की तरफ से है R Topley left arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। Tom Curran right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। Mohammad Hasnain right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में दो विकेट मिले थे। Matt Miles right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में विकेट नहीं मिला था। और Danny Briggs left arm orthodox bowling करते हैं, लास्ट मैच नहीं खेले थे। वहीं दोस्तों हमारे पास बर्मिंघम की तरफ से Kane Richardson right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में दो विकेट लिए थे। हेनरी ब्रुक्स लास्ट मैच नहीं खेले थे। Tom Hallam right arm fast medium bowling करते हैं, लास्ट मैच में एक विकेट लिया था। और Imran Tahir right arm leg break bowling करते हैं, लास्ट मैच में एक विकेट लिया था। सबसे पहली बात दोस्तों अगर आप टीम स्मॉल लीग के लिए बना रहे हो तो फर्स्ट चॉइस आपके लिए है मोहम्मद हसनैन, सेकंड चॉइस है टॉम हेलम, थर्ड चॉइस है केन रिचर्डसन और फोर्थ चॉइस आप आर टोपली को दे सकते हो। ये चार प्लेयर आपकी स्मॉल लीग की टीम में फिक्स रह सकते हैं। तो दोस्तों अगर हम बात करें टीम और टिप्स की, देखो दोस्तों मैंने यहाँ पे dream11 की टीम बनाई है और मैंने यहाँ पे दो टीम बनाई है। पहली टीम में दोस्तों मैंने विकेट कीपर में लिया मैथ्यू वेड, बैटिंग में लिया Jason Roy, Liam Livingstone, Will Jacks और will Smith को, ऑलराउंडर में लिया सुनील नारायण, मोइन अली और सैम कुरन को, बॉलिंग में लिया केन रिचर्डसन, टॉम हेलम और मोहम्मद हसनैन को। देखो दोस्तों इस प्लेयर के अंदर मैंने जेसन रॉय को अपनी टीम में पिक करने का रिस्क लिया है। अगर आप ये रिस्क ना लेना चाहो तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हो, मैथ्यू वेड की जगह सेम बिलिंग को मौका दे सकते हो और जेसन रॉय की जगह बेनी होवेल को मौका दे सकते हो अपनी टीम के अंदर, तो अगर आपको ज्यादा सेफ जाना तो। लेकिन दोस्तों मेरे को लग रहा है कि इस मैच के अंदर जेसन रॉय कमाल करेंगे और आपको ग्रैंड लीग की एक आधी टीम में इस प्लेयर को सीवीसी आज से ट्राई करना चाहिए। साथ ही दोस्तों आप ग्रैंड लीग की टीम में सेम बिलिंग को भी आज से मौका दे सकते हो। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मैंने यहाँ पे बेनी होवेल को मौका दिया। अगर आप बेनी होवेल को ड्रॉप करो यहाँ पे आप किसी एक्स्ट्रा बॉलर को मौका दे सकते हो, जैसे टॉम कुरन को मौका दे सकते हो या फिर दोस्तों आप यहाँ पे मैट मिलने को मौका दे सकते हो। अगर दोस्तों इन दोनों टीम में हम कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करें तो मोइन अली सेफ है, सुनील नारायण सेफ है, सैम कुरन सेफ है, लियाम लिविंगस्टोन सेफ है, ये चार पांच प्लेयर सेफ है। अगर आप ग्रैंड लीग की टीम बना रहे हो यानी एक आधी टीम में रिस्क ले रहे हो तो आप जेसन रॉय को कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हो, या फिर दोस्तों आप ग्रैंड लीग की टीम में यहाँ पे केन रिचर्डसन या फिर दोस्तों सेम बिलिंग में किसी को मौका दे सकते हो कैप्टन वाइस कैप्टनसी में। देखो दोस्तों रिस्क आपका होगा, मैंने आपको सेफ चॉइस बता दी, मैंने आपको रिस्क पिक बता दी है।
मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। तो दोस्तों ये थी मेरी तरफ से Oval Invincible versus Birmingham Phoenix के बीच होने वाले The Hundred match के मैच नंबर तेईस की dream eleven team prediction, pitch report और Playing XI. मैं उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।